हेलो डियर्स, आज के इस वीडियो में आप सबका स्वागत है। इस वीडियो में हम देखेंगे कि जो वन विभाग क्षेत्र रक्षक और वन क्षेत्रपाल या फॉरेस्ट गार्ड, इसका जो वैकेंसी निकला है, इसमें कौन-कौन से महत्वपूर्ण जीके है जो बहुत ही ज़्यादा उपयोगी है और ये परीक्षा में पूछे जाने की बहुत ही ज़्यादा संभावना भी रखते हैं। ठीक है, तो ये इसमें हम टॉप 25 क्वेश्चन देखेंगे, टॉप 25 क्वेश्चन। ठीक है, और ये हमारा पार्ट थ्री है। इससे पहले हम पार्ट वन और पार्ट टू दोनों बनाए हैं। ठीक है, पार्ट वन और पार्ट टू यदि आप लोग नहीं देखे हैं तो वीडियो के प्लेलिस्ट में जाके आप लोग देख सकते हैं। और इतना याद रखना कि जो वन विभाग का भी निकला है क्षेत्र रक्षक और क्षेत्रपाल, इसका जो एग्ज़ाम है Cg Vyapm कंडक्ट करेगा। ठीक है, Cg Vyapm इस एग्ज़ाम को कंडक्ट करेगा। ठीक, यदि आप लोग इस चैनल पे न्यू हैं तो लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब जरूर करें ताकि जल्द से जल्द आपको इस चैनल में जो भी वीडियो बनेगा वो अपडेट मिले। ठीक, और यदि आप लोग इसका पीडीएफ चाहते हो तो मेरे टेलीग्राम चैनल पे ज्वाइन हो जाओ, जिससे आप लोग को इसका पीडीएफ मिल जाएगा। चलिए ज़्यादा टाइम बर्बाद ना करते हुए हम वीडियो को शुरू करते हैं। ठीक है, तो देखते हैं क्वेश्चन नंबर फर्स्ट, राज्य के किन जिलों में राजीव गांधी स्मृति वनों का विकास किया गया है? ठीक है, राजीव स्मृति वन है, इसका विकास कौन से जिले में किया गया है? तो इसमें दिया है दो जिला, दोनों जिलों में किया गया है। ठीक है, पहला है सरगुजा एवं महासमुंद, दूसरा है रायपुर एवं रायगढ़, तीसरा है बस्तर एवं बीजापुर, चौथा है रायपुर और बिलासपुर। तो इसका जो राइट आंसर है वो है रायपुर और बिलासपुर। रायपुर और बिलासपुर जिला में राजीव स्मृति वन विकास का विकास किया गया है, वनों का विकास किया गया है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर टू देखते हैं, दिया सलाई बनाने में कौन सी लकड़ी प्रयुक्त की जाती है? मतलब जो माचिस है उसको बनाने के लिए कौन से लकड़ी का यूज़ किया जाता है? ठीक है, तो इसमें ऑप्शन ए है महुआ, बी है सेमल, सी है साल, डी है हर्रा। तो इसका जो राइट आंसर है वो है सेमल। सेमल लकड़ी का यूज़ किया जाता है क्योंकि सेमल सबसे नरम होता है और हल्का भी होता है तथा ये मतलब ये जल्दी भी जलता है, बाकी लकड़ियों की अपेक्षा ये जल्दी जलता है। ठीक है, नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री, छत्तीसगढ़ राज्य लघु वनोपज सहकारी संघ का गठन कब किया गया? ठीक है, व्यापार एवं विकास लघु वनोपज। ठीक, तो इसमें जो ऑप्शन दिया है ये 2000, बी 2001, सी 2002, डी 2003। तो इसका जो राइट आंसर है वो है 2000। सन 2000 में राज्य लघु वनोपज सहकारी संघ का गठन किया गया है। ठीक है, नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन नंबर फोर, खैर जिसका उपयोग कत्था बनाने में किया जाता है। खैर लकड़ी है, वृक्ष है उसका उपयोग कत्था बनाने में किया जाता है, ठीक है। और इसका सर्वाधिक उत्पादन किस जिले में होता है? तो इसके जो ऑप्शन दिया हुआ है A Bilaspur, B Surguja, C Raipur और डी रायगढ़, ठीक है। तो इसका जो राइट आंसर है वो है सरगुजा। खैर का सबसे ज़्यादा उत्पादन सरगुजा जिले में किया जाता है, ठीक। नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव, राज्य में सर्वाधिक लाख का उत्पादन, लाख बोला है ना, जिसका कांच बनाने के लिए भी यूज़ किया जाता है, का उत्पादन किस जिले में होता है? तो ऑप्शन ए है बिलासपुर, बी है रायपुर, सी है रायगढ़, डी है सरगुजा। तो इसमें बोला गया है कि किस जिले में होता है, ठीक है। सर्वाधिक उत्पादन बोला है, उत्पादन नहीं बोला है ना, उत्पादन प्रायः बहुत सारे जिले में होता है, लेकिन यहाँ बोला है सर्वाधिक, सबसे ज़्यादा। तो इसका जो राइट आंसर है वो है ए बिलासपुर, बिलासपुर जिला में सर्वाधिक होता है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स, वनौषधि के क्रय विक्रय हेतु किस वन मंडल के अंतर्गत हर्बल मंडी की स्थापना की गई है? तो जो वनौषधि है, वनों से मिलने वाली दवाई है, इसके क्रय विक्रय के लिए किस वन मंडल के अंतर्गत हर्बल मंडी की स्थापना की जा रही है? तो इसमें देखते हैं क्वेश्चन ए है बिलासपुर, बी है धमतरी, सी है सरगुजा, डी है रायपुर। तो इसका जो राइट आंसर है वो है धमतरी जिला, ठीक है। धमतरी वन मंडल, ये वन मंडल है ना, ये चारों, बिलासपुर वन मंडल, धमतरी वन मंडल, सरगुजा वन मंडल और रायपुर वन मंडल। तो इसका जो बी है वो सही है, ठीक है। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सेवन, साल वन छत्तीसगढ़ के अतिरिक्त किस राज्य में मिलते हैं? ये ऑल इंडिया लेवल जीके में आएगा, ठीक है। तो इसमें ऑप्शन दिया है A Jharkhand, B Bihar, C Madhya Pradesh, D Paschim Bengal. तो इसका जो राइट आंसर है वो है ए झारखंड, झारखंड में मिलता है, ठीक। चलिए देखते हैं क्वेश्चन नंबर एट, राज्य में कितने वृक्ष प्रजातियां को इमारती लकड़ी की श्रेणी में रखा गया है? इमारती मतलब मूल्यवान, ठीक है, मूल्यवान लकड़ी के श्रेणी में रखा गया है। तो इसमें जो दिया है ए है बारह प्रजाति, बी है तेरह प्रजाति, सी है चौदह प्रजाति, डी है पंद्रह प्रजाति। तो इसमें से तेरह प्रजाति के वृक्ष को, कौन कौन से प्रजाति के वृक्ष तेरह है, इसके नाम हम नेक्स्ट वीडियो में आप लोग को बताएंगे। यदि आप लोग को पता है तो आप लोग कमेंट जरूर करें, ठीक है। नहीं पता है तो मैं बताऊंगा ही बताऊंगा नेक्स्ट वीडियो में। चलिए देखते हैं क्वेश्चन नंबर नाइन, भारतीय वन संपदा से संबंधित निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। इस तरह के जो प्रश्न आते हैं कूटनीति वाले रहते हैं, इसको आप लोग अच्छे से पढ़ना, उसके बाद सोच समझ के आंसर देना, ठीक है। तो देखते हैं कथन वन क्या है। भारतीय मैंग्रोव तटीय क्षेत्र में लगभग 4500 वर्ग किलोमीटर में तथा दुनिया के लगभग पाँच परसेंट क्षेत्र में फैले हुए हैं।
तो जो देखो भारतीय मैंग्रोव है, ठीक, यहाँ पे अल्प विराम होना था। भारतीय जो मैंग्रोव है वो तटीय क्षेत्रों में लगभग 4500 वर्ग किलोमीटर में तथा दुनिया के लगभग पाँच प्रतिशत क्षेत्र में फैले हुए हैं। ठीक है, ये कथन वन है। ठीक, अब कथन दो देखते हैं। सुंदरबन भारत में सबसे बड़ा मैंग्रोव वन है। सुंदरवन भारत में सबसे बड़ा मैंग्रोव वन है। सुंदरवन डेल्टा जो है ये कहाँ है? पश्चिम बंगाल में है। ठीक है, पश्चिम बंगाल में सुंदरवन डेल्टा। अब देखते हैं, यह यूनेस्को के बायोस्फीयर रिजर्व की सूची में जोड़ा गया है, यूनेस्को के बायोस्फीयर सूची में। तो अब जिसमें कूट दिया हुआ है कि कौन सा कथन सही है, तो इसमें दिया हुआ है ऑप्शन ए केवल एक, केवल दो, वन और दो दोनों, ना तो वन और नहीं दो। तो इसका जो राइट आंसर है वो है एक और दो दोनों, सी, सी इसका राइट आंसर है। ठीक, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर टेन। निम्नलिखित में से कौन से स्थान मैंग्रोव क्षेत्र में नहीं आता? तो ए दिया है पश्चिम बंगाल, बी दिया है उडुपी, सी दिया है कंडापुर, डी दिया है रत्नागिरी। तो उडुपी इसका राइट आंसर है। और इसको हम उडुपी कहाँ पर है, मैप वाले जो भूगोल का जीके हम लोग बताएंगे या भूगोल का जो क्लास चलाएंगे उसमें आपको डिटेलिंग बताया जाएगा। ठीक है, यदि आप लोग सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि इसमें हम लोग एक पूरा डिटेल क्लास भी लेके आएंगे। ये तो अभी केवल जीके का है। ठीक, बेस को पकड़ना सीखो, बेस को। चलिए देखते हैं क्वेश्चन नंबर इलेवन। छत्तीसगढ़ में वानिकी तकनीकी सहायता परियोजना, वानिकी तकनीकी सहायता परियोजना किस जिले में कार्यान्वित की गई है? वानिकी तकनीकी सहायता परियोजना, इसको तो आप लोग जानते होंगे वानिकी क्या है। नहीं जानते हो क्या? नहीं जानते हो तो नेक्स्ट वीडियो का इंतजार करो। और जिन लोग जानते हैं उन लोग कमेंट में मेरे को बताएं कि वानिकी तकनीकी सहायता परियोजना क्या है, कमेंट में बताएं मेरे को। ठीक है, और जिन लोग नहीं जानते हो उन लोग भाई वेट करो या फिर सर्च मार के देखो, क्योंकि ऐसी ही मैं आप लोग को बता दूंगा तो आप लोग हल्के में ले लोगे और कुछ नहीं समझोगे। ठीक है, चलिए देखते हैं, इसमें ऑप्शन दिया हुआ है, ए है बस्तर, बी है रायपुर, सी है रायगढ़, डी है बिलासपुर। ठीक है, तो इसका जो राइट आंसर है वो भी आप लोग मेरे को कमेंट करके बताइए कि इसका राइट आंसर क्या है। ठीक है, चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर बारह, इंदिरा प्रियदर्शिनी वृक्ष मित्र पुरस्कार, ठीक है, I P V M, ठीक, वानिकी के क्षेत्र में उल्लेखनीय कार्य के लिए निम्न में से किनको दिया जाता है? तो ये दो अवार्ड है, इंदिरा प्रियदर्शिनी वृक्ष मित्र पुरस्कार है, ये वानिकी के क्षेत्र में दिया जाता है। समझ में आया? ये किसके क्षेत्र में? वानिकी के क्षेत्र में दिया जाता है। और किन लोगों को दिया जाता है या किनको दिया जाता है? तो इसमें जो ऑप्शन ए है व्यक्तियों को, बी है संस्थाओं को, सी है संगठनों को। संस्थाओं और संगठनों में धरती और आसमान का अंतर है, ठीक है। और डी है ये सभी को। तो इसका जो राइट आंसर है वो है डी, ये सभी को दिया जाता है। व्यक्तियों को भी दिया जाता है, संस्थाओं को भी दिया जाता है, संगठनों को भी दिया जाता है। चलिए इसके बारे में कुछ टिप देखते हैं। भारत सरकार उन व्यक्तियों और संस्थाओं के लिए जिन्होंने वनीकरण और बंजर भूमि विकास के क्षेत्र में अग्रणी और अनुकरणीय कार्य किया है। किसके क्षेत्र में? वनीकरण, बंजर भूमि विकास के क्षेत्र में अग्रणी और अनुकरणीय कार्य किया है, ठीक है, उसको दिया जाता है इंदिरा प्रियदर्शिनी वृक्ष मित्र पुरस्कार, ठीक है। यह पहले सात श्रेणियों में व्यक्तियों संस्थानों को दो लाख पचास हजार रुपये का नगद पुरस्कार प्रदान किया जाता था, ठीक है, दो लाख पचास हजार रुपये का नगद पुरस्कार। यह उन्नीस सौ छियासी में स्थापित किया गया था, था। यह जो पुरस्कार है ये कब? उन्नीस सौ छियासी में स्थापित किया गया है, ठीक है, और सालाना दिया गया था, ठीक, मतलब एक साल में एक बार मिलता था, सालाना मिलता था, ठीक है, पुरस्कार। प्रारंभ में 2006 तक 12 श्रेणियों में आई ई पी वी एम पुरस्कार दिए गए थे, लेकिन 2012 के अनुसार पर्यावरण और वन मंत्रालय की सात श्रेणियों की अधिसूचना आई ई पी एम पुरस्कार के लिए स्वीकृत है, ठीक है। अभी कौन सा है? सात श्रेणी, और उन्नीस सौ छियासी में भी सात श्रेणी में आराम किया गया था, लेकिन 2006 में ये 12 श्रेणी हो गया था, ठीक है। आई ई पी वी एम मतलब इंदिरा गांधी प्रियदर्शिनी वृक्ष मित्र अवार्ड, ठीक है, ये है। चलिए अब देखते हैं इसका next question number fourteen, sorry thirteen. गीले पर्णपाती वन से संबंधित निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। तो गीले पर्णपाती वन बोला है, कथन वन है, इस प्रकार के वन क्षेत्र भारत के वन क्षेत्र का लगभग सत्तर परसेंट है और इन्हें मानसून वन भी कहा जाता है। क्वेश्चन नंबर टू, यह मध्य प्रदेश के उत्तरी और दक्षिणी भाग में पाया जाता है, ठीक है। मध्य प्रदेश के उत्तरी भाग, ये मध्य प्रदेश है समझो, ये हमारा छत्तीसगढ़ है, तो इसके उत्तरी भाग इसके दक्षिणी भाग में पाया जाता है। तो क्वेश्चन कथन तो दो गलत है, दूसरा कथन गलत हुआ। कथन वन देखते हैं, इस प्रकार के वन भारत के वन क्षेत्र का पचहत्तर परसेंट है। गीले पर्णपाती वन बोला है ना, तो भारत में कौन सा वन पाया जाता है? भारत में शुष्क पर्णपाती वन पाया जाता है, शुष्क पर्णपाती वन अधिकतर मात्रा में, ठीक है। तो ये जो ऑप्शन है ये भी गलत हुआ, और ये मानसून वन भी कहा जाता है, तो ये जाहिर सी बात है आगे का गलत तो इधर का भी गलत। तो इसमें जो ऑप्शन दिया है केवल वन, केवल टू, केवल वन और दो, दोनों, ना तो वन ना तो दो। तो इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर डी, ठीक है, ना तो वन और न ही टू। तो चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फोर्टीन। निम्नलिखित में से किस राज्य में सबसे ज़्यादा वन पाया जाता है? ऑप्शन ए है मध्य प्रदेश, बी है अरुणाचल प्रदेश, सी है छत्तीसगढ़, डी है महाराष्ट्र। तो सबसे ज़्यादा किस प्रदेश में वन क्षेत्र है, ठीक है, किस राज्य में वन क्षेत्र है? तो इसका जो राइट आंसर है वो है ए, मध्य प्रदेश। मध्य प्रदेश। इसमें बोला है इन चारों ऑप्शन में से किस क्षेत्र में है, तो इसमें है मध्य प्रदेश में, ठीक है। अब कई लोग बोल रहे होंगे अरुणाचल प्रदेश साइड वन ज़्यादा है, तो यहाँ वन ज़्यादा नहीं है, यहाँ बागान ज़्यादा है, वन ज़्यादा मध्य प्रदेश में है, ठीक है। चलिए देखते हैं क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन। भारत में किस वर्ष पर्यावरण संरक्षण अधिनियम पारित किया गया? भारत में पर्यावरण संरक्षण अधिनियम, ठीक है, इस अधिनियम के तहत कौन-कौन से कार्य होते हैं इसके आप लोग नोट्स बना लीजिए, और जिन लोग पढ़ाई को सीरियस ले रहे हैं वो इसके नोट्स बना के मेरे को टेलीग्राम चैनल पे सेंड करना, ठीक है। टेलीग्राम चैनल पे या मेरा जो पर्सनल टेलीग्राम है उसमें सेंड करना इसका जो नोट्स बना के, ठीक। देखते हैं कि कौन-कौन सीरियस ले रहा है पढ़ाई को और कौन ऐसी हवे में लेके तैयारी कर रहा है। जिन लोग ऐसी हवेबाजी में तैयारी कर रहे हैं उन लोग वीडियो से चले जाइए, क्योंकि मैं उन लोग को उन लोग के लिए वीडियो नहीं बना रहा हूँ, ठीक है। जिन लोग सीरियस होकर तैयारी कर रहे हैं मैं उन्हीं के लिए ही वीडियो बना रहा हूँ। चलिए देखते हैं पर्यावरण संरक्षण अधिनियम पारित किया गया है, कब किया गया है, किस वर्ष में? वो भी बोला है भारत में, छत्तीसगढ़ में नहीं बोला है ना। तो उन्नीस सौ छियासी है, उन्नीस सौ छियानवे है, दो हज़ार चार है, दो हज़ार चौदह है। तो इसका जो राइट आंसर है वो है उन्नीस सौ छियासी, और ए ऑप्शन ए सही है, ठीक है, उन्नीस सौ छियासी। नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन, भारतीय वन सर्वेक्षण विभाग की स्थापना कब किया गया है? तो जो भारतीय वन सर्वेक्षण विभाग है, मतलब जो भारत का वन है उसका सर्वे करता है, ठीक है, कि कौन सा पेड़ है यहाँ, कौन सा पेड़ के लिए क्या चीज़ जरूरी है, मतलब पूरा उसको बायोडाटा लेता है, जनगणना करता है समझो, ठीक है। विभाग की स्थापना कब किया गया है? तो इसमें ऑप्शन ए दिया है उन्नीस सौ अट्ठासी, बी दिया है उन्नीस सौ पचासी, सी दिया है उन्नीस सौ इक्यासी, डी दिया है उन्नीस सौ तिरासी। तो इसका जो राइट आंसर है वो है सी, उन्नीस सौ इक्यासी। उन्नीस सौ इक्यासी में भारत वन सर्वेक्षण विभाग की स्थापना किया गया है। चलिए क्वेश्चन नंबर सेवनटीन देखते हैं। राष्ट्रीय पर्यावरण शोध संस्थान कहाँ स्थित है? तो राष्ट्रीय पर्यावरण शोध संस्थान कहाँ स्थित है? ए है देहरादून, बी है नागपुर, सी है भोपाल, डी है जोधपुर। तो इसका जो राइट आंसर है वो है नागपुर, ठीक है, बी इसका राइट आंसर है, ठीक। राष्ट्रीय पर्यावरण शोध संस्थान की स्थापना नागपुर में किया गया है। नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन नंबर एटीन, छत्तीसगढ़ में किस प्रकार के वनों का प्रतिशत अधिक है? छत्तीसगढ़ में किस प्रकार के वनों का प्रतिशत ना, ए है आरक्षित वन, बी है संरक्षित वन, सी है अवर्गीकृत वन, डी है ये सभी। तो आप लोग के लिए एक और होमवर्क है कि आप लोग आरक्षित वन, संरक्षित वन और अवर्गीकृत वन, इन तीनों में अंतर लिखिए, ठीक है। ये आप लोग लिखेंगे, मतलब नोट्स बनाएंगे, तब आप लोग को अच्छी तरीके से याद होगा। इन लोग का नाम से ही पता है कि आरक्षित वन क्या है। आरक्षित वन जिसको गवर्नमेंट संरक्षित आरक्षित रखा है, ठीक है, और संरक्षित वन इसको गवर्नमेंट संरक्षित रखा है, और अवर्गीकृत ये वर्गीकृत नहीं है। इसका लेकिन क्या डिटेल है सबको आप लोग नोट्स में बनाइए। यदि आप लोग नोट्स में नहीं बना पा रहे हैं तो मैं इसका पूरा डिटेलिंग वाला पढ़ाने वाला वीडियो बनाऊंगा, ठीक है, इसमें जिसमें जीके नहीं बताऊंगा, केवल पढ़ाऊंगा, ठीक। यदि आप लोग चाहते हो तो मेरे को कमेंट करके बताइए कि पढ़ाने वाला वीडियो बनाऊं कि जीके बनाऊं, जो ऐसी जीके ही रहेगा, फिक्स रहेगा, ठीक है। तो इसमें जो ऑप्शन दिया है, ए है आरक्षित वन, बी संरक्षित वन, सी है अवर्गीकृत वन, डी है ये सभी। तो इसका जो राइट आंसर है वो है आरक्षित वन। आरक्षित वन छत्तीसगढ़ में सबसे ज़्यादा है, ठीक। नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन नंबर नाइनटीन, लकड़ी काटने तथा पशु चराने पर प्रतिबंध किस वनों में रहता है? ए है आरक्षित वन, बी संरक्षित वन, सी अवर्गीकृत वन, डी है ये सभी। तो इसका जो राइट आंसर है वो है ए, आरक्षित वन। ये मिल गया ना एक पॉइंट। इससे पहले पहले के क्वेश्चन में बता रहा था कि जो आरक्षित वन है उसमें लकड़ी काटने तथा पशु चराने पर प्रतिबंध होता है, ठीक है, आरक्षित वन में। संरक्षित वन में भी होता है, पर ये दोनों में डिफरेंस है, ठीक। चलिए देखते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, छत्तीसगढ़ के वनों में सर्वाधिक पाया जाने वाला वृक्ष है। तो ए है सागौन, बी है बीजा, सी है बांस, डी है साल। तो इसका जो राइट आंसर है वो है साल। साल वृक्ष छत्तीसगढ़ के वन में सबसे ज़्यादा पाया जाता है, ठीक।
चलिए नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन, छत्तीसगढ़ राज्य का वन मुख्यालय कहाँ है? यहाँ बोला है छत्तीसगढ़ राज्य का वन मुख्यालय ना, भारत का नहीं पूछा है। ए है Surguja, B Jagdalpur, C Bilaspur, D Durg। ठीक है, तो इसका जो राइट आंसर है वो है सी बिलासपुर, बिलासपुर जिले में। ठीक, सी इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू, छत्तीसगढ़ की सबसे प्रमुख वृक्ष प्रजातियां हैं, कौन सा है? तो यह है साल और सैगोन, बी है साल एवं महुआ, सी है सैगोन एवं बांस, डी है बांस एवं बहेड़ा। ठीक, तो इसका जो राइट आंसर है वो है सैगोन एवं साल। सैगोन एवं साल छत्तीसगढ़ का सबसे प्रमुख वृक्ष है। ठीक है, बहेड़ा तो आप लोग जानते ही होंगे, बहेड़ा खाने वाला समझो, खाते भी हैं कई लोग। चलिए नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री, राज्य के किस जिले में छत्तीसगढ़ राज्य वन अनुसंधान संस्थान स्थित है? राज्य के किस जिले में छत्तीसगढ़ राज्य वन अनुसंधान संस्थान या स्थान स्थित है? ए है बिलासपुर, बी है रायपुर, सी है बस्तर, डी है रायगढ़। ठीक, तो इसका जो राइट आंसर है वो है बिलासपुर, ए बिलासपुर इसका राइट आंसर है। बिलासपुर जिले में छत्तीसगढ़ राज्य वन अनुसंधान संस्थान स्थित है। ठीक, नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव, केंद्रीय पर्यावरण एवं वन मंत्रालय के द्वारा राज्य के कितने क्षेत्रों में औषधीय पौधारोपण योजना क्रियान्वित की गई है? तो इसमें बोला है केंद्रीय पर्यावरण द्वारा, ठीक है, एवं वन मंत्रालय के द्वारा, मतलब जो भारतीय पर्यावरण और वन मंत्रालय के द्वारा राज्य छत्तीसगढ़ राज्य के कितने क्षेत्र में औषधि पौधे रोपण योजना क्रियान्वित की गई है? ए ऑप्शन ए दिया है पाँच, बी दिया है छः, सी दिया है सात, डी दिया है आठ। तो इसका जो राइट आंसर है वो है ए पाँच। ठीक है, पाँच। ठीक, औषधि पौधारोपण कितने क्षेत्र में है? तो पाँच क्षेत्र में है। ठीक, नेक्स्ट देखते हैं लास्ट क्वेश्चन, विश्व के सबसे बड़े एवं घने वन कहाँ हैं? भारत में, तंजानिया में, ब्राजील में, कनाडा में। तो इसका जो राइट आंसर है वो है ब्राजील में है। ठीक है, ब्राजील में विश्व का सबसे घना वन है, सबसे घना और बड़ा वन है। ठीक, इसके बारे में कुछ टिप देख लेते हैं। अमेजन बेसिन के वर्षा वन विश्व में सबसे बड़े एवं घने वन है। अमेजन बेसिन के जो वर्षा वन है, वर्षा वन इसका नाम है ना, ये विश्व के सबसे बड़े एवं घने वन है, जो दक्षिण अमेरिका के कुल क्षेत्र के 40 प्रतिशत को आवृत करते हैं, जो दक्षिण अमेरिका के 40 प्रतिशत हिस्से को ढकता है। ठीक है, अमेजन बेसिन, अमेजन रिवर भी सुने होंगे। ठीक है, अमेजन नदी।
ये भी बड़ी नदी है, ठीक। तो आज का क्वेश्चन यहीं तक है, 25 क्वेश्चन। इसमें से काफ़ी क्वेश्चन पूछे जाने की संभावना है, बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, ठीक है। इसको आप लोग अच्छे से देख लेना, अच्छे से पढ़ लेना, रट्टा मार जैसे रट्टा मारना, ठीक है। यदि आप लोग इस वीडियो पे न्यू हैं तो लाइक ज़रूर करें, शेयर भी करें और सब्सक्राइब करें, ठीक, ताकि जल्दी से जल्दी वीडियो मिले, ठीक है। न्यू है तो अवश्य लाइक कर दीजिए यार, यही तो मेहनत है। शेयर भी कर देना और सब्सक्राइब भी कर देना, ठीक है। चलिए अब मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में, ठीक। आज के लिए बस इतना ही। So thank you, all the best.